हलो एवरीवन वल्कम बैक टू माई चैनल मैं हूँ आपकी दोस्त मिनाक्षी और आप देख रहे हैं लीफ लाइप सजावट तो आज मैं आपके साथ अपने न्यू फुटवर की अन्बॉक्सिंग करूंगी तो चलिए गैस वीडियो को शुरू करते हैं तो यह देखिए कुछ इस तरह की पैकिंग में मुझे रिसीव हुआ है और यह फ्लिप कार्ड से लिया है तो चलिए करते हैं इसकी अन्बॉक्सिंग यह प्लास्टिक इससे जिकुर्ट चिपक रही है बॉक्स से तो डिपे की यह वाली हालत हो रखी है मुझे यह प्लास्टिक की फॉलोगिं में से यह डिपा नहीं निकालना चाहिए था बाप्रेग इस तरह का कंडिशन हो गया इसका चलिए यह इसके बॉक्स की हालत है और इस तरह की साइटिम है तो यह देखिए इस तरह का है यह और इसकी जो हील है वो ब्लॉक हील है 3-3 इंचिस की हील है ट्रांस्पेरण है का यह और यह प्लॉक्त है यह हूँ अपर फॉटवेर प्राइस नहीं तोड़ा और यह मैंने फ्लिप कार्ड से लिया है अगर आप इसे लेना चाहते हो मैं आप सबी के साथ इसका लिंक शेयर कर दूँगी यह बैक साइड से कुछ इस तरह का है यह विल्कुल प्लेन है थोड़ा सा पानी में स्लिप होने का डर हो सकता है और मेरे जो साइड से वो 36 है बाकी से मैं विया करके दिखाती हूँ आपको विया करने के बाद ही किस तरह का लगता है कमफर्टेबल है नहीं है यह मैं आपको आगे बताऊंगी तो चली मैं आपको विया करके दिखाती हूँ अगर आपके फुटवेर लेना चाहते हैं बिलकुल ले सकते हैं काफी ज़्यादा कमफर्टेबल है यह और आप देख सकते हैं बैक साइड से कुछ इस तरह से नजर आ रहे हैं और इसके साथ मैंने थिन लेयर की पायल पहन रखी है जो की काफी ज़्यादा खूबसूरत ल तो जैसे कि आप देख रहे हैं इसी टू वेर है आप इसे अराम से पहन सकते हैं उतार सकते हैं बहुत अराम से निकल जाते हैं किसी तरह के पैर में फस्ते नहीं हैं कुछ इस तरह के फुटवेर होते हैं जो पैर में फस्त जाते हैं बहुत मुश्किल से निकलते हैं पहन कर रही हूँ और मेरे पैरों में बिल्कुल भी दर्द नहीं हुआ है कुछ इस तरह के फुट बेर होते हैं आप 2-3 घंटे पहन के रखो तो आपके पैरों में काफी दर्द होने लग जाता है इनके साथ बिल्कुल भी ऐसा नहीं है अगर अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और हाँ जी बैल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दीजेगा ताकि आपको मेरी न्यू वीडियो की अपडेट मिलती रहे तो मिलती हूँ गाईस एक और नहीं वीडियो के साथ तिल देन बाई बाई